इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं सुजलॉन के बारे में, जिसके की कंसोलिडेटेड नंबर्स अनाउंस हो चुके हैं। पूरा डेटा इन करोड़ में Q1 की अर्निंग से Q4 की, then जून 2021 की डिटेल्स हैं, जो कि हमारा पिछले साल का Q1 था। तो चलिए बात करते हैं कि कंपनी की जो ईयरली इनकम है इस बार हमें कितनी देखने को मिल रही, जो कि ईयर बेसिस पे 1148 करोड़ से बढ़ के 1383 करोड़ पे आ गई। तो ईयरली इनकम में काफ़ी शानदार जंप है। क्वार्टर बेसिस की बात करें तो 2478 करोड़ से कम होकर 1383 करोड़ पे आ गई। तो Q on Q basis पे इनकम नीचे गई है और ईयरली इनकम बढ़ गई है। कंपनी के टोटल खर्चों की बात करें तो 1376 करोड़ के Q1 में रहे, 2511 करोड़ के Q4 में थे और 1227 करोड़ के जून 2021 में थे। जिस तरीके से ईयरली इनकम बढ़ी, ईयरली खर्चे बढ़ गए, क्वार्टर बेसिस पे इनकम नीचे गई, तो हमें कंपनी के खर्चे भी कम दिख रहे हैं इस बार। उसके बाद देखेंगे आप तो एक्सेप्शनल आइटम में आपको Q1 में 2469 करोड़ का एक फंड दिखेगा, जिसकी वजह से कंपनी के प्रॉफिट्स इस बार काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुके हैं। बट अगर हम बात करें profit before exceptional item and taxes, तो कंपनी को इस बार 7 करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट हुआ था, जो कि Q4 में 32 करोड़ का लॉस था और जून 2021 में 78 करोड़ का। तो कंपनी की जो PBT है, profit before exceptional item and taxes, वहाँ पे परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी रही। Then दोस्तों एक्सेप्शनल आइटम की एडजस्टमेंट हुई, टैक्स की एडजस्टमेंट हुई, फिर आया हमारा नेट प्रॉफिट या लॉस फॉर the period, जो कि अगर आप देखेंगे जून 2021 में कंपनी को 3 करोड़ रुपीस का प्रॉफिट था, जो बढ़ के इस बार 2432 करोड़ पे आ गया। तो देख सकते हैं आप एक्सेप्शनल आइटम की वजह से काफ़ी एक बेहतरीन जंप है दोस्तों। क्वार्टर बेसिस की बात करें तो 205 करोड़ का कंपनी को Q4 में लॉस था, जो कि अब की बार 2432 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। तो देख सकते हैं आप दोनों जगह परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी रही है। अगर आप profit before exceptional item and taxes की बात करेंगे तो वहाँ पे भी कंपनी का प्रदर्शन इस बार काफ़ी शानदार रहा है। कंपनी के अगर हम अर्निंग पर शेयर की बात करें तो नेगेटिव का देखने को मिल रहा है हमें 0.04, जो कि बिफोर एक्सेप्शनल आइटम है। उसके बाद नेगेटिव का 0.22 Q4 में और 0.18 जून 2021 में। Then अगर after exceptional item and taxes की बात करेंगे तो प्रॉफिट प्लस का हमें 2.57 देखने को मिल रहा है और 0.22 नेगेटिव का Q4 में, 0.03 नेगेटिव का जून 2021 में। तो देख सकते हैं हम जिस तरीके से एक्सेप्शनल आइटम की एडजस्टमेंट के बाद प्रॉफिट बढ़े, कंपनी का EPS भी क्वार्टर प्लस ईयरली बेसिस पे पॉजिटिव की तरफ मूव करता हुआ हमें देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो कंपनी की जो नंबर्स हैं वो काफ़ी शानदार हमें इस बार देखने को मिल रहे हैं। दोनों ही जगह हमें ज़बरदस्त एक जंप देखने को मिल रही है। अगर आप एक्सेप्शनल आइटम की डिटेल्स देखेंगे तो इस चीज़ का जो गेन है कंपनी का, gain on de recognition of OCDs and CCPS net of transaction cost, तो वहाँ पे कंपनी को 2397 का एक अमाउंट देखने को मिला, जो कि एक्सेप्शनल आइटम में एडजस्टमेंट करी गई है। तो ओवरऑल अच्छे नंबर्स हैं, बिल्कुल तेज़ी इसके शेयर प्राइस में आ सकती है। तो आपके पास सुजलॉन के कितने शेयर्स हैं, कितने में आपने खरीदारी कर रखी है, कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। अगर आप एक सेफ इन्वेस्टर हैं तो मेरे हिसाब से ऐसी कंपनीज को आपको अवॉइड करना चाहिए लॉन्ग टर्म के लिए या फिर शॉर्ट टर्म के लिए। तो आपके पास कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।